हेलो प्रेंड स्वागत आगका अमारी यूट्यूब चैनल टेक्निकल मोटिवेशन में और आज का अपना टोपिक है हाउ तो गेट पेटेम डेबिट कार्ड फिजिकली और हाउ टो ओपन पेटेम सेविंग बेंग अकाउंट यानि पेटेम में सेविंग बेंग अकाउंट आप कैसे ओपन कर सकते हैं और उसके अलावा आप पेटेम का जो डेबिट कार्ड हो फिजिकली अपने घर पे कैसे मंगवा सकते हैं और उस debit card को आप कहीं भी इंडिया में किसी भी ATM transition में या किसी भी ATM पर आप उसको यूज में ले सकते हैं इस एक normal debit card को आप यूज में लेते हैं इसका सब कुछ अपन कैसे PTM debit card अपन को लेना है क्या process है उसकी कैसे अपने को ओपन करना है PTM saving bank account इसका सब कुछ अपन practical करके देखेंगे आज इस वीडियो में सबसे पहले अपन मनाएंगे एक saving bank account पेटेम में उसके बाद अपन order करेंगे physical debit card के लिए तो सब कुछ कैसे करना है उसके जाने के लिए आप प्लीज इस वीडियो के एंटर देखते रहिए इसके अलावा थोड़ी basic बात कर लेते हैं payment bank से related अगर आप पेटेम के बारे में आप सब जानते ही होंगे कि पेटेम में आप अपने mobile number से login कर सकते हैं उसके बाद उस अपना account बना के उसमें आप wallet पर पैसे डाल के कोई भी payment करना हूँ रिचार्ज करना हूँ किसी भी चीज में आप उसको यूज में ले सकते हैं और यह normal ही सब लोग करते हैं लेकिन आपको क्या बता है कि पेटेम यह का मतलब saving account भी आपको प्रोवाइड कराता है आप अपना पेटेम में एक saving bank account ओपन कर सकते हैं और उसके जैसे एक नोर्मल आप बैंक में जैसे transaction कर सकते हैं वो सारी facility आपको पेटेम payment saving bank account में देखने को मिलती है उसके लिए आपको क्या चाहिए आप एक resident इंडियन होने चाहिए इसके अलावा इसकी जो limit है वो maximum limit आप one lakh है यानि कि आप at the end of the day यानि दिनके ending में आपके पास पेटेम payment saving bank account में एक लाग रुपे से जादा नहीं होने चाहिए इसके maximum limit है wallet को मिलाके जो wallet balance है उसको मिलाके एक लाग से जादा नहीं होने चाहिए minimum आप इसमें zero balance के साथ अपना account open कर सकते हैं इसमें आप जैसे एक bank के interest provide कराता है जैसे 4% परेने पेटेम में आपको minimum interest provide कराता है अपनी savings पर इसके अलावा आपको nominee जैसे आप किसी भी bank में open करते है account तो उसमें form फिल करते हैं आपको nominee चूज करना होता है वैसे इसमें भी अपन आप nominee चूज कर सकते हैं बिना nominee के भी अपना account को सकते हैं वो सारी process अपन करके देखेंगे इसके अलावा आप mobile banking UPI किसी NEFT में सब जगे इसको आपन IMPS किसी भी online fund transfer में आप इसको यूज में ले सकते है पेटेम को पेटेम debit card को आप इसको यूज में ले सकते हैं पेट आप इसके अलावा आप बात करूं कि आपको पेटेम debit card के लिए क्या पेए करना होता है अगर आप पेटेम सेवें जीरो बिलेंज के साथ पेटेम सेवें इकाउंट ओपन करते हैं उसके पेटेम debit card physically मंगवा ले के लिए आपको बैस से तो कोई fees देने नहीं पड़ती लेक पड़ती है इसके अलावा आप पेटेम debit card मंगा सकते हैं जो आप अपने debit card transaction है वो इंडिया में across इंडिया कहीं भी कर सकते हैं एक लाग से जाधा पेटेम पर उसके लिए आपको every monthly जाशे नॉर्मल आपन debit card भी limit होती है transaction के वैसे इसकी limit भी है non metro location में आप 5 transaction दम फ्री कर स सकते हैं इसके बाद आपको 20 रुपे per transaction fees देनी होती है तो यह सारी चीज़े अपने को facilities देती है पेटेम पेटेम में payment saving bank account open करने बाद अपने को सारी facility मिलती है और आप चलके देखते हैं कि कैसे अपने को पेटेम saving bank account open करना है और कैसे अपने को पेटेम debit card प्राप करना है उसके सारी processing क्या है सारी चलके देखते हैं तो दोस्तों आपको पास पेटेम अगर आपको saving bank account open करना हो physical debit card मंगाना है तो सबसे पहले आपके पास latest Paytm का जो अपडेटेड होना चाहिए वो अपडेटेड होना चाहिए वो अपडेटेड एप आप प्लीज इन्शूर कर लि आपको home all scan bank inbox आप बैंक वाले पर क्लिक कर जीए बैंक वाले पर क्लिक करने के बाद आपको यह विंडो दिखाई देगी जहां पर आपको बता रहा है कि say money on money transfer zero free account तो आप यह कर लिजिए लेकिन उससे पहले आपको एक step और करने पड़ेगी आपको अपना KYC complete करना पड़ करने के लिए आप कोई भी id आदान अंबर अपना दे सकते हैं और आपको जो आधार नाम है वो दे सकते हैं रही जो आप से अद्रस पूछेघ का आप जो आपको एड्रस देंगे थे उस जो कि आप उनलाइन यूज कर सकते हैं, अब उस कार्ड को आपको अगर फीजिकली मंगवाएना है, तो आपको क्या करना है, कि वहाँ पे आपको एक debit and native का ओप्सन मिलेगा, वो ओप्सन आपको select करना है, वो option select करने के बाद आपको एक address पुचेगा कि किस address पे आपको deliver करना ह आपको सारी process बता रहा हूँ, क्योंकि मेरा में अभी KYC complete नहीं है, KYC complete होने में, मैं detail फिल करके, इसे मैं दो तीन का time लेगेगा, इसलिए आपको जो process fast में open करने के बाद में account follow होती है, वो आपको आपको मैं बता जिता हूँ कि आप debit card कैसे ले सकते हैं, तो आपको एक option द दबाएंगे तब आपको वहां पर address देना है, कि किस address पर आपको एक card deliver करना है, वो address देने के बाद आप से payment पूछेगा, जो मैंने मताया था कि annual subscription fees 100 rupees होती है, प्लस delivery charge होती है, तो करीब आप से 120 रुवे का charge वो मांगेंगे, वो आप अपने paytm के wallet कि थूँ पे कर सकते हैं वो pay करने के बाद आपको जो, आपको confirm करते हैं कि आपके पास एक message आएगा, उससे confirm हो जाएगा कि आपका कब तक क्या मिलेगा, आपको कब तक deliver होगा, और आप उसके बाद अपना status भी check कर सकते हैं, यहाँ पे account में जाके, तो status भी check कर सकते हैं, जैसे आपन कोई online transaction करते है कोई online चीज में हुआ है, flip card या imagine के through, आप इस status का अपना option आता है कि इतने दिन में पहुंच जाएगा, अभी पेक हुआ है, तो सारा आपका information मिल जाएगा, आपको कि कि इतने दिन में आपके बास deliver हो जाएगा, normally 8-10 दिन maximum लेते हैं, उसके बाद में आपका card deliver हो जाएगा card deliver होने के बाद आपको उसको scan करना है, और scan करने बाद वो activate हो जाएगा, जब आपका card activate हो जाएगा, तो activate करने के बाद आप उसको कैसे भी किसी भी transaction के लिए, जैसे एक normal debit card को use करते हैं, वैसे use कर सकते हैं, किसी भी ATM transaction में कर सकते हैं, कैसे भी आप उसको use में ले सकते हैं, तो दोस्तों यह ती complete process how to get Paytm debit card physically, यह नहीं आप physically debit card कैसे मंगा सकते हैं और how to open Paytm saving bank account, और Paytm saving bank account कैसे open कर सकते हैं, इस literate आपके मन में अगर को question है तो please comment box पर comment कीजिए, और अगर यह please be your पसंद आया तो like and comment करना मत भूलिए, और अगर अभी तक आपने मारे channel subscribe नहीं किया